तो प्यारे साथियों नमस्कार। आज हम लोग इस Current Affairs की क्लास में आज जो चर्चा करने वाले हैं वो है Kartarpur corridor, which is very very important. और ये आपके एग्ज़ाम के लिए तो महत्वपूर्ण है ही है, साथ ही साथ भारत और पाकिस्तान के लिए भी महत्वपूर्ण है, उससे ज़्यादा जो सिख धर्म को मानते हैं उसे स्वीकार करते हैं उनके लिए। तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। भारत और पाकिस्तान ने करतारपुर को गलियारे यानी करतारपुर कॉरिडोर को एक्सटेंड कर दिया है, कब तक? 2029 तक। तो आपसे जो क्वेश्चन आएगा वो ईयर ईयर आएगा, आपसे कहेगा भाई भारत पाकिस्तान का जो गलियारा है निम्न में से किस ईयर तक बढ़ाया गया है, तो आंसर इज 2029 यानी 2029 तक। ठीक है, अब क्या हुआ है, कब हुआ है, दोनों देशों के बीच में यह समझौता 15-16 अक्टूबर को जो इस्लामाबाद में एससीओ समिट हुई है ना, ये भी मैं कर पाऊंगा आप लोगों को, एससीओ शंघाई समिट जो हुई है शासनाध्यक्षों की परिषद की, यानी इसमें जो है ना मिनिस्टर्स की काउंसिल्स, मिनिस्टर काउंसिल इसमें पार्टिसिपेट की थी। 23वीं बैठक हुई थी जिसमें भारत के तरफ से डॉक्टर एस जयशंकर ने पाकिस्तान की यात्रा में हुई थी, उस समय पर इसके एग्रीमेंट पे भी साइन कर लिए गए। ठीक है, तो क्वेश्चन दो क्वेश्चन बने, एक तो 2029 तक और एक ये कहाँ पर एग्रीमेंट हुआ, एससीओ की समिट में ही भारत और पाकिस्तान के विदेश मंत्री एस जयशंकर की उपस्थिति में। बात क्लियर होगी, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं भाई? अब समझ लेते हैं कि करतारपुर कॉरिडोर है क्या। क्वेश्चन इज दैट कि व्हाट इज कॉरिडोर। तो कॉरिडोर होता है बंद, कॉरिडोर खुला नहीं होता है। कॉरिडोर मतलब चारों तरफ से घिरा हुआ कोई क्षेत्र, उसे कॉरिडोर बोलते हैं। अब कॉरिडोर क्या है, ये भारत है, ये पाकिस्तान, यहाँ पर ये, ये वाला जो पार्ट है जो ब्लू ब्लू दिख रहा है आप लोगों को, जो ब्लू ब्लू, ये एक लाइन खींच दे रहा हूं मैं, ये बॉर्डर है भारत एंड पाकिस्तान के बीच में, एक इंटरनेशनल बॉर्डर। भारत पाकिस्तान के बीच में कौन सा एक इंटरनेशनल बॉर्डर, ऊपर का पाकिस्तान, नीचे का हिंदुस्तान। तो पाकि-, भारत में एक जगह है, ये जो पार्ट है, ये, ये जो है, ये है गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट गुरदासपुर। यहाँ पर है डेरा बाबा नानक, एक जगह का नाम है which is related to Nanaka, Guru Nanaka, and ये रिलीजियस प्लेस है भारत का, गुरु नानक का। और यहाँ से लेकर इस प्लेस को जोड़ा गया है कहाँ पर, यहाँ से लेकर ये इंटरनेशनल, यहाँ से लेकर यहाँ तक। और ये कॉरिडोर की लंबाई है लगभग 4 किलोमीटर।
कितनी है? अप्रोक्स चार किलोमीटर। ठीक, तो दोनों जगह का नाम याद रखना है, डेरा बाबा नानक और करतारपुर। करतारपुर पड़ता है पाकिस्तान। अभी ये भी समझेंगे कि क्यों चल में करतारपुर में ऐसे में एक्चुअल में क्या हुआ, गुरु नानक देव जी ने अपने जीवन के अंतिम लगभग सोलह नहीं सत्रह अठारह वर्ष, लास्ट के जो सत्रह अठारह वर्ष है वो यहीं पर बिताए हैं, यहीं पर उनकी मृत्यु हुई थी करतारपुर में। इसलिए सिख धर्म के मानने वालों के लिए ये जो स्थान है वो अति महत्वपूर्ण हो जाता है। अब क्योंकि 1947 में भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ तो ये जगह जो है वो पाकिस्तान के हिस्से में चली गई और ऐसे में जो भारत के पंजाबी लोग हैं, सिख धर्म को मानने वाले हैं, वो इस जगह पर नहीं जा सकते थे। इससे पहले क्या होता था, जब ये कॉरिडोर 2019 में बना, इससे पहले यहाँ पर ही एक स्टैंड बनाया गया था, स्टैंड चबूतरा, एक बहुत बड़ा स्थल बनाया गया था नियर द इंटरनेशनल बॉर्डर, और वहां पे दूरबीन से देखा करते थे लोग, जो गुरु नानक जी को यहाँ से खड़े होकर, यहाँ लिख रहा है ना दर्शन स्थल, तो यहाँ से खड़े होकर इस गुरुद्वारे को देखते थे। आप लोग YouTube पे सर्च करके देखना, ठीक है, तो आपको मिल जाएगा कि आप डालना करतारपुर साहिब, ठीक है, तो आप लोग देखेंगे उसमें वीडियोस मिल जाएंगे कि भारत के लोग मोबाइल फ़ोन से जूम करके या दूरबीन से देखते थे, क्योंकि यहाँ अलाउ नहीं था जाना, ठीक है। तो अब भारत और पाकिस्तान के बीच में यहाँ पर पाकिस्तान, भारत की तरफ थे मोदी जी थे, मोदी जी थे और पाकिस्तान की तरफ थे इमरान खान। इन दोनों प्रधानमंत्रियों ने मिलकर यहाँ पर क्या करा, 2019 में, 2019 में एक एग्रीमेंट हुआ। क्या हुआ कि पाकिस्तान का जो गुरुद्वारा साहिब है करतारपुर, वहां तक एक, एक जो है इस तरीके का कॉरिडोर मिल जाए, ये भारत की तरफ से लोग इसके अंदर चले जाएं और ये पाकिस्तान, और यहां से अपने दर्शन करके वापस आ जाएं, ठीक है। जिसमें इसमें लिखा है कि समझौते के तहत दोनों देश के बीच में एक गलियारा बनेगा, कॉरिडोर बनेगा, एंड जिसके माध्यम से भारत के श्रद्धालु पाकिस्तान स्थित करतारपुर साहिब के दर्शन करके वापस लौट सकेंगे, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसमें भारत के लोगों को सौ रुपये बीस डॉलर, ट्वेंटी डॉलर जो है वो भुगतान देना पड़ता है। ट्वेंटी डॉलर मतलब कि लगभग दो हज़ार रुपये के आसपास बैठेंगे, सोलह सत्रह सौ रुपये बैठेंगे इंडियन करेंसी में, ठीक है। ये आपको वहां पर चार्ज जो है वो देना पड़ेगा पाकिस्तान गवर्नमेंट को। करतारपुर कॉरिडोर, ये करतारपुर का मंदिर है, जो करतारपुर है ना वो ये है करतारपुर, तभी बनने बनता हुआ का फोटो है, ठीक है। तो ये करतारपुर जो है आपका टेम्पल है, ये आप लोग ध्यान रखिए। अब मैं इसमें दो बातें आपको दिखा देता हूं कि हुआ क्या, जब गुरु नानक जी, गुरु नानक देव जी की जब मृत्यु हुई तो ऐसा हुआ कि हिंदू धर्म के लोग भी मानने वाले थे और मुस्लिम धर्म के मानने वाले थे। तो ऐसा कहा जाता है कि जब इनकी मृत्यु हुई तो लोग हिंदू समुदाय और मुस्लिम समुदाय कंफ्यूज थे कि इनको जलाया जाए या इनको दफनाया जाए, ठीक है। तो ऐसा कहा जाता है कि जब ये इनकी डेड बॉडी लेटी थी तो जब उन उस पर कपड़ा ढका हुआ था डेड बॉडी पे, जब वो हटा के देखा, जब दो तीन दिन बीत गए तो हटा के देखा तो वहाँ पे फूल मिले, और फूल मिले तो जो सिख जो सिख धर्म को मानते थे, हिंदू धर्म को मानते थे, उन्होंने इन, इन फूलों को जला दिया अस्थियों के रूप में, और जो मुस्लिम लोगों थे उन्होंने इनको दफना दिया। तो इसलिए एक जगह पर यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि मुस्लिम्स लोग भी आते हैं पाकिस्तान से, हिंदुस्तान से, और इंडियंस से हिंदू लोग भी जाते हैं, सिख तो जाते ही जाते हैं। तो यहाँ पर क्या है, ये तो कॉरिडोर, ये तो हो गया गुरुद्वारा जहाँ पर गुरु ग्रंथ साहिब रखा गया है, जहाँ पर पाठ होता है, और इसी के नीचे यहाँ पर ये, यहाँ पर इनकी कब्र बनाई गई है। ये जो है ये अलग पार्ट है, कब्र बनाई गई है ताकि जो मुस्लिम लोग हैं वो इन पे फूल चढ़ा के इनकी कब्र को नमन कर सकते हैं। तो ये दोनों बातें आप जो है ध्यान रखेंगे। इसलिए गुरु नानक देव और सिख धर्म जो आप लोग देखते हैं कि इसको चाहे मुस्लिम हो चाहे हिंदू हो, सब लोग इसको फॉलो करते हैं, मानते हैं, रेस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये था करतारपुर कॉरिडोर। करतारपुर कॉरिडोर है क्या, ये भी आप लोगों को बता दें कि ये एक गलियारा है जो 4.1 किलोमीटर लंबा है। कौन से भारत के पंजाब के गुरदासपुर से होता है, ठीक है, और डेरा बाबा नामक शहर से शुरू होते हुए पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में, पाकिस्तान का भी पंजाब है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, नरोवाल। भारत का डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, गुरदासपुर। पाकिस्तान का कौन सा है, नरोवाल। यहां पर गुरु ग्रंथ गुरुद्वारा जो है साहिब वहां पर समाप्त होते हैं, ठीक है। ये जो है आप लोग ध्यान रखेंगे। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये कौन सी नदी के किनारे पर है, ये कौन सी नदी के किनारे, रावी नदी। ये वही रावी नदी है जिसे एंशिएंट हिस्ट्री में परुष्णी कहते हैं, उसी नदी के किनारे पर। कौन सी कोस्ट पर होगा ये, बैंक पर होगा रिवर के वेस्टर्न पश्चिमी पर। जैसे मैं आपको मैप के माध्यम से दिखाऊंगा तो देखो ये रावी नदी है, ठीक है, ये रावी नदी है, ठीक, ये पाकिस्तान का, ये ये आपका इंटरनेशनल बॉर्डर हो गया, ये इंटरनेशनल बॉर्डर हो गया, और ये रावी नदी है। ये जो ये जो रिवर है ना, ये रावी नदी होगी, ये रावी नदी होगी। तो रावी नदी के वेस्टर्न घाट पर है ये, ईस्ट भारत की तरफ, ये नॉर्थ, और ये आपका साउथ हो गया। इस तरह से ये मैप है, ठीक है। तो ये आप लोग जो हैं याद रखेंगे, which is very very important. And आगे अगर देखेंगे आप लोग तो ये कॉरिडोर पूरा बन के ऐसा हो गया। अब पहले यहाँ पर नथिंग, कुछ नहीं था, केवल ये गुरुद्वारा था और ये मजार थी। और अब यहाँ पर कुछ नहीं, अब यहाँ पर बहुत बड़ा कंस्ट्रक्शन हो चुका है। यहाँ पर एक कुआं था जिससे रस्सियों के सहारे बाल्टियों से पानी निकाला जाता था, प्राचीन समय का कुआं, वो कुआं आज भी है। और मुझे इसलिए इसके बारे में और भी ज़्यादा जानकारी है क्योंकि 2019 में मैं यहाँ पर जा चुका हूँ। 2019 में मैं यहाँ पर भ्रमण करके आ चुका हूँ, घूम के आ चुका हूँ, ठीक है। और ये है इसका एंट्री गेट, अगर आप लोग देखेंगे तो ये इस कॉरिडोर का। अब देखो कॉरिडोर में क्या है, अगर आप इसको जूम करके देखेंगे बच्चों तो यहाँ पर ना फेंसिंग हो रखी है, रोड के दोनों साइड ये फेंसिंग हो रखी है, और रोड के इस साइड में भी अगर आप देखेंगे तो इस, इस साइड में भी फेंसिंग हो रखी है। मतलब इस रोड के बीच में जा सकते हैं, सुबह जाएंगे शाम तक आपको वापस आना होगा, ठीक है। तो ये था करतारपुर कॉरिडोर से रिलेटेड चीज़ें। अब ये चर्चाओं में आप लोगों को आ गया, चाहो तो इसको सिनॉप्सिस बनवा लो, सिनॉप्सिस आप चाहो तो ऐसे बना लो करतारपुर। तो आप लोगों को बस इतना याद रखना है, 2019 में शुरू हुआ। अब इसकी वैधता वैलिडिटी कब तक हो गई है, बढ़ा दी है 5 साल, कहाँ तक पहुंचा दी, 2029 तक। किसके बीच में है, पाक एंड इंडिया। कौन सी नदी के तट पर है, रिवर, आप लोग लिखेंगे रिवर है रावी नदी। एंड ये किससे रिलेटेड है, सिख धर्म से रिलेटेड है। और सिख में भी कौन, गुरु नानक, नानक देव जी का क्या है, ये मृत्यु स्थल है जहां पर उनकी मृत्यु हुई थी, ठीक है। क्लियर, कोई दिक्कत? बस इस तरह के बना लीजिए। अब मैं आगे आप लोगों को सिखों के जो 10 के 10 गुरु हैं, सिखों के जो गुरु हैं उनके बारे में आपको बता देता हूं। यहां से स्टैटिक पार्ट को भी कवर कर लेंगे ताकि चीजें याद हो रहे हैं आपके, ठीक है। तो पहले गुरु महाराज कौन थे, गुरु नानक देव जी। गुरु नानक देव जी अगर आप लोग देखेंगे तो 1469 से लेकर 1539 तक इनका टाइम ड्यूरेशन, टाइम ड्यूरेशन बस इनका याद रखना है आपको, बाकी छोड़ देना। और गुरु गोविंद जी का बस दो का टाइम ड्यूरेशन याद रखना है। ये आता है एग्जाम में इसलिए बता रहा हूं। और इसको याद करा दूं और ट्रिक के माध्यम से देखो, यहाँ पे लिखो 1469, 1869, 1969। तो यहाँ पर नानक देव का जन्म, यहाँ पर गांधी जी का जन्म, और इस साल में बना था इसरो। तो तीन चीजें एक साथ याद कर लो। ये याद करने का तरीका होता है कि आप ईयर को कैसे इंटरलिंक कर सकते हैं। तो देखो 69 69 आ रहा है, 14 18 19, नानक देव जी का, गांधी जी का, और फिर इसरो का जन्म हुआ। याद हो गया? कभी भूलोगे तो नहीं? सारे बच्चे रिप्लाई करो, कभी भूलोगे तो नहीं जिंदगी भर? और इनकी डेथ हुई थी 1539 में। कहाँ हुई होगी डेथ? अभी मैंने बताया कहाँ पर, करतारपुर।
नरोवाल डिस्ट्रिक्ट पंजाब, पाकिस्तान का। तो ये कौन थे? द फाउंडर ऑफ सिख धर्म। इसके बाद दूसरे गुरु, गुरु महाराज अंगद देव। अंगद देव गुरुमुखी लिपि, गुरुमुखी लिपि पता है आप लोगों को? ऊड़ा एड़ा सस्सा हा दद्दा नन्ना पग्गा, ये जो हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, तो ये आपकी गुरुमुखी लिपि होती है। इसमें छह चैप्टर होते हैं, सातवें चैप्टर से फिर हमें नितनेम पढ़ने होते हैं, ठीक है, और फिर बाद में अट्ठारह के बाद पाठ चालू होता है। तो आगे देखते हैं फटाफट से। इसके बाद है महाराज अमरदेव, अमरदास, सॉरी अमरदास तीसरे गुरु थे, ठीक है। तो तीसरे ने इन्होंने क्या करा, गुरु के प्रचार हेतु बाईस गद्दियों का निर्माण किया। फिर थे रामदास, रामदास अमृतसर शहर के संस्थापक। अब देखो मैं थोड़ा लॉजिकली याद करवा देता हूं, थोड़ा प्रैक्टिकली इनको याद करने का तिकड़म लगाते हैं, ठीक। अब क्योंकि कंफ्यूज हो जाएगा कौन से कौन से नंबर के पहली बार पढ़ेंगे तो, तो पहले नानक देव, दूसरे अंगद, तीसरे अमरदास और चौथे रामदास, ठीक है। अब देखो भगवान राम थे भाई, भाई देखो ऐसे ऐसे रिलेट कर लो, याद करा दूंगा अभी, जिंदगी भर भूलोगे नहीं। राम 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 जी का नाम सब जानते हो, तो भगवान राम के कितने भाई थे? राम जी को मिलाकर टोटल कितने भाई थे? राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न, तो चार हो गए। तो मतलब राम नाम आ रहा है तो नंबर चार याद हो गया। इसके बाद नंबर पांच है अर्जुन देव। अब अर्जुन और कितने भाई थे भाई? अर्जुन और कितने भाई थे? पांच भाई थे, ठीक है। तो पांचवा नंबर आ गया। अब आप में दम हो ना तो भूल के दिखा दियो, ठीक है, अब भूल के दिखा दियो तुम, ठीक है। तो इनका सीक्वेंस याद करना होता है हमें, क्योंकि नानक देव, अंगद देव, अमरदास शुरू के तीन याद कर लिए, चौथा रामदेव, पांचवा अर्जुन देव। तो ये ऐसे इंटरलिंक करके पढ़ेंगे तो चीजें याद हो जाएंगी। अर्जुन देव ने, रामदास ने क्या करा, अमृतसर शहर के संस्थापक थे, इन्हों अकबर ने इनसे इनको जमीन दी थी, एंड गोल्डन टेम्पल अर्जुन देव जी ने बसाया, ठीक है, क्लियर। इसके बाद छठा, फिर फिर तीन याद कर लो लास्ट के, हरगोविंद, हर राय, हरकिशन, तीनों के नाम एच एच से स्टार्ट होंगे, एच एच एच। तो आपको याद करना है अर्जुन के बाद जो है तीनों नाम आ रहे हैं, हरगोविंद, हर राय, हरकिशन। तो हरगोविंद ने अकाल तख्त की स्थापना करी। अकाल तख्त पता है किसको कहते हैं? अकाल तख्त कहते हैं जो गोल्डन टेम्पल है ना आपका, उसके अंदर का जो जगह है उसे अकाल तख्त कहते हैं। जो तालाब के अंदर आपको गोल्डन टेम्पल दिखाई देता है ना, चारों ओर से तो टेम्पल है, लेकिन उसके अंदर जो बैठने की जगह है जहां पर कीर्तन पाठ होता है उसे अकाल तख्त बोलते हैं। अकाल तख्त एक रिलीजियस बॉडी होती थी which is decide the rules and regulation of the Sikh religion, जो सिख धर्म के नियम कानूनों को डिसाइड करती थी उसे अकाल तख्त कहते हैं, ठीक है, ये भी ध्यान रखेंगे। और इसकी मीटिंग वहीं पे बैठ के होती थी गोल्डन टेम्पल के प्रांगण में।
तो हरगोविंद, हर राय, हरकिशन, ये तीन एक साथ रहेंगे, ट्रिपल एच। और हरकिशन जो है ये अल्पायु में ही, चेचक से चार पांच साल की एज में इनकी मृत्यु हो गई थी, ये बच्चे ही थे तब। फिर है नंबर नाइन गुरु महाराज तेग बहादुर। तेग बहादुर नवे नंबर के थे। गुरु औरंगजेब ने, ओ सॉरी, औरंगजेब ने इनकी मृत्यु करी थी, मृत्युदंड दे दिया था इन्हें, ठीक है। और Guru Gobind Singh very very important, सबसे लास्ट के 1675 से लेकर 1708 तक खालसा का इन्होंने अकाल तख्त, सॉरी खालसा की स्थापना इन्होंने करी थी। ये आप लोग जो हैं याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है भाई। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं, जल्दी से मुझे बताएंगे, ये आप लोगों को याद करने हैं। अब चलो याद करिए मेरे सामने, सारे लोग याद करेंगे। पहले कौन है? गुरु नानक, दूसरे गुरु अंगद, तीसरे गुरु अमरदास, चौथा राम, राम के चार भाई यानी रामदास, पांचवा अर्जुन, छठा कौन सा होगा? छठा आप लोग बताओ, हरगोविंद, हरराय, हरकिशन, यानी छठे हरगोविंद, सातवां हरराय, आठवां हरकिशन, और नवा कौन सा होगा? तेग बहादुर एंड दसवें गुरु गोविंद सिंह, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं? गुरु और जहांगीर ने, ये बताइए मुझे, जहांगीर ने कौन से गुरु की हत्या करवाई थी? औरंगजेब ने किसकी करवाई? तेग बहादुर की। और जहांगीर ने किसकी करवाई थी? अर्जुन देव की। तो ये भी आप लोग जो हैं नोट कर लेना, ठीक है। तो ये था टॉपिक, आपको इसमें पूरा सिख धर्म हम लोगों ने रिकॉल कर लिया एंड हम लोगों ने पूरा करतारपुर कॉरिडोर को देख लिया। तो करतारपुर कॉरिडोर बना कब बच्चों? 2019। अभी क्या हुआ है, अभी उसकी एक्सटेंड कर दिया फॉर द फाइव ईयर, पाँच सालों के लिए, 2019 के लिए दोनों देशों के भारत के श्रद्धालु जा सकते हैं। आप लोग भी जा सकते हो, अगर आप लोग जाएं तो आराम से वहाँ पे घूम के आना, आपको बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। एंड फिर इसके बाद हम लोगों ने सारे गुरु धर्म के बारे में पढ़ लिया। अब यदि कोई क्वेश्चन बचाओ तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे बता दीजिएगा फटाफट से।